हेलो स्टूडेंट, अगर आपको इस प्रकार का कोई प्रश्न मिलता है, जैसे कि लिखा है ए बी तथा सी किसी काम को क्रमशः दस दिनों में, पंद्रह दिनों तथा ग्यारह बारह दिनों में समाप्त करते हैं, तो तीनों साथ साथ काम करना आरंभ करते हैं, लेकिन एक काम शुरू होने के एक दिन बाद काम छोड़ देता है, काम समाप्त होने में कुल कितना दिन लगेगा, ये पूछ रहा है। तो स्टूडेंट इसका एक शॉर्टकट है, उस शॉर्टकट को भी देख लीजिए। कभी इस तरह का प्रश्न आपको मिलता है तो पहले देखो ए तो काम छोड़ दिया ना, तो बचेगा कौन, देखिए बी और सी, तो दोनों को गुणा कर दीजिए, ठीक है, बी और सी को, बात समझिएगा, और दोनों को जोड़ दी जोड़ दीजिए, पंद्रह प्लस बारह, और अंदर वन माइनस कितने दिन काम किया, एक दिन काम किया, कौन किसने किया, बोलो ए ने, तो ए का काम यहाँ पर लिख दीजिए एक बटा दस, ठीक है, एक भाई एक दिन काम किया तो एक बटा दस, दो दिन काम करता दो बटा दस, इस तरह हो जाता। और स्टूडेंट इसी को हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये शॉर्टकट तरीका है, ठीक है। तो कर देते हैं यहाँ पर, बल्कि पंद्रह गुणे बारह और ये कितना हो जाएगा, ये हो गया सत्ताईस, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दस का नाम दस, दस में से एक जाएगा तो नौ बटे दस आ जाएगा, तो नौ त्रिक सत्ताईस, और यहाँ पर करते हैं तो पाँच दूनी दस और पाँच तीन पंद्रह, और इसको काटेंगे, देखिए पाँच तीन पंद्रह, तीन से तीन भी कट गया, और यहाँ पर देखिए दो छंग बारह, ठीक है। तो स्टूडेंट यहाँ छः दिन आपका उत्तर आ गया। तो देखिए एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका यहाँ पर आप देखिए, देखिए हमारी बात समझिए, ए का एक दिन का काम कितना है, देखिए एक बटा दस है, बी का एक दिन का काम कितना है, एक बटा पंद्रह है, ठीक है, सी का एक दिन का काम कितना, एक बटा बारह है। अब क्या हुआ, एक दिन का काम हो गया ना इसमें, ठीक है, और तीनों मिलकर एक दिन काम करते हैं, तो मतलब तीनों मिल करके एक दिन काम करते हैं, A plus B plus C तीनों मिल करके, तो एक बटा दस प्लस एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा बारह, तीनों काम कर रहे हैं ना, एक दिन कर रहे हैं, तो इसलिए एक से इधर भी गुणा, एक से इधर भी गुणा, ठीक। अब यहाँ पर देखिए इसका एलसीएम अगर निकालते हैं स्टूडेंट तो साठ आएगा, तो दस छः का साठ, छः आ गया, पंद्रह चौको चार आ गया, बारह पंचे पाँच आ गया, ठीक है, बारह पंचे साठ ना, तो छः चार दस, दस पाँच पंद्रह बटे साठ हो गया, तो ठीक है, तो पंद्रह का नाम पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, एक बटा चार आ गया। तो मतलब क्या होता है, तीनों मिल करके कितना काम करते हैं, एक बटा चार काम कर लेते हैं। तो शेष काम कितना है भाई इसमें, शेष काम, तो शेष काम तो आपका आ गया वन टोटल तो वन होता है, उसमें से एक बटा चार काम हो गया, तो इसको घटा दीजिए इसमें से एक में से, तो चार एक नम चार और माइनस एक बटे चार, अर्थात तीन बटे चार इतना काम है। अब इसको कौन करेगा, ए और बी मिलकर करेंगे, तो ओ सॉरी ए तो निकल गया ना, बी और सी मिलकर करेंगे, तो बी और सी मिलकर के तीन बटा चार काम करेंगे। तो बी का काम कितना है भाई? एक बटा दस, और सी का काम कितना, ओ ए बी का काम कितना? एक बटा पंद्रह, और सी का काम कितना? एक बटा बारह है। तो मतलब बटे में तो दोनों जाएंगे ना, क्योंकि बी और सी कर रहा है ना मिलकर के काम, कितने काम को, इतने काम को, तो देख पता लग जाएगा कितने दिन में करता है। तो यहाँ पर तीन बटे चार तो है ही है। अब यहाँ पर एलसीएम साठ आया, कितना आया? साठ आया, ठीक है। तो इसको करो पंद्रह चौको साठ, चार बार गया तो पंद्रह को ऊपर चार लिख दिया गया, प्लस बारह पंचे साठ, तो यहाँ पर पाँच लिख दिया गया। और स्टूडेंट यहाँ पर कितना आ गया? तीन बटा चार है, और यह नीचे आ गया कितना? पाँच चार नौ बटे साठ। अब ये, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कितना हो जाएगा, ये तीन बटा चार तो है ही है, और यहाँ पर आएगा साठ बटे नौ हो गया, तीन का नम तीन, तीन त्रिका नौ, और ये कितना हो जाएगा? तीन दूनी छः, बीस हो गया, चार पंचे बीस, मतलब बी प्लस सी उस काम को कितने दिन में करेंगे? पाँच दिन में। तो कुल समय पूछ रहा है, कुल समय तो एक दिन तो ये सब मिलकर किए हैं, पाँच दिन इधर, तो एक धन पाँच बराबर छः दिन आपका आंसर आ गया। तो ये देखिए कॉन्सेप्चुअल हो गया, ये विदाउट कॉन्सेप्चुअल मतलब ये डायरेक्ट उस पर है, फार्मूले पे है। अगर वीडियो समझ में आ गया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दीजिए। Thank you.